हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Deva study point IQ में। साथियों, हम आज इस क्लास में हिन्दी व्याकरण के महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा करने वाले हैं, तो क्लास को एंड तक देखते रहना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर देना, जिससे आपको हर दिन लेटेस्ट शाम सात बजे क्लास मिलती रहे। पटवार और reet के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इस क्लास को पूरा देखना, ठीक है। और बाद में कमेंट में आपको बताना है कि कैसी लगी और कितने राइट हुए हैं साथियों, पूरी हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको क्वेश्चन पीडीएफ में प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो एक नंबर आपका क्वेश्चन हो जाएगा, उर्वरा शब्द के लिए वाक्यांश है। उर्वरा शब्द के लिए वाक्यांश है, तो इसमें आपका हो जाएगा साथियों, क्या हो जाएगा, उपजाऊ भूमि। आप साथ में आंसर दे सकते हैं या लास्ट में आपको बताना है आपके कितने राइट हो रहे हैं, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। व्याकरण जानने वाला वाक्य के लिए एक शब्द है। व्याकरण जानने वाला कौन होता है? वाक्य के लिए एक शब्द है, कौन सा होगा इसमें? व्याकरण जानने वाला। तो साथियों इसमें आपका हो जाएगा सी ऑप्शन, व्याकरण, ये आपका राइट हो जाएगा। आपको याद कर लेना, ये प्रश्न हर एग्जाम में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला हो जाएगा थ्री नंबर क्वेश्चन, गाल बजाना का अर्थ है। गाल बजाना का अर्थ है, तो इसमें पिटाई करना, गाली देना, डींग हाँकना, क्रोधित होना। तो गाल बजाना का अर्थ हो जाएगा इसमें गाली देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, अगर मगर करना का अर्थ है। अगर मगर करना का अर्थ है, तो इसमें कौन सा हो जाएगा? कपट करना, बहाने बनाना, इधर की बात उधर करना, व्यर्थ समय गंवाना। तो इसमें आपका हो जाएगा बहाने बनाना, ठीक है। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा इसमें। फाइव नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, शुद्ध शब्द कौन सा है? शुद्ध शब्द कौन सा है? सच्चिदानंद, सच्चिदानंद, सारे सच्चिदानंद नाम है, ये सत्यानंद है, सच्चिदानंद है। तो इसमें आपका शुद्ध शब्द कौन सा होगा? ऐसे प्रश्न चार से पाँच हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे reet हिंदी और पटवार में ऐसे प्रश्न कंफर्म पूछे जाते हैं शब्द शुद्धि वाले। तो इसमें आपका हो जाएगा सच्चिदानंद, ये आपका राइट हो जाएगा साथियों। आपको याद कर लेना, से आधा चे पूरा चे दानंद, ठीक है। सिक्स नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द, सुसुप्ति, सुसुप्ति कौन सा होगा इसमें? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द, इसमें से शुद्ध शब्द कौन सा होगा, ठीक है। तो साथियों इसमें आपका हो जाएगा सुसुप्ति, ये शब्द शुद्ध होगा साथियों इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, सही वर्तनी छांटिए, सही वर्तनी को छांटना है, ठीक है। तो इसमें आपका हो जाएगा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, जे यो ते आधा से ना, ठीक है, ज्योत्सना, ये आपका इसमें राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, शुद्ध शब्द क्या है? शुद्ध शब्द क्या है? इसमें से शुद्ध शब्द आपको बताना है, तो इसमें आपका हो जाएगा संपूर्ण। शुद्ध शब्द क्या हो जाएगा? ये राइट हो जाएगा। इसमें दो बार छप गया ये। तो अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा एट नंबर, दयानंद में प्रयुक्त संधि का नाम बताओ। दयानंद में प्रयुक्त संधि का नाम बताना है, तो कौन सी संधि होगी दयानंद में? तो साथियों इसमें आपकी हो जाएगी दीर्घ संधि, ठीक है। दयानंद का संधि विच्छेद करें तो क्या हो जाएगा? दया प्लस आनंद हो जाएगा साथियों, ठीक है। और संधि कौन सी हो जाएगी? दीर्घ संधि हो जाएगी, ठीक है। इसमें कौन सा नियम लगेगा? आ प्लस आ वाला, ठीक है, और बराबर आ हो जाएगा इसमें। तो इसमें क्या हो जाएगा? दयानंद, दया प्लस आनंद, ठीक है, दीर्घ संधि हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन हो जाएगा कपीस। कपीस में प्रयुक्त संधि का नाम बताना है। कपीस में प्रयुक्त संधि का नाम बताना है, तो कौन सा होगा इसमें? तो साथियों इसमें हो जाएगा आपका दीर्घ संधि हो जाएगा कपीस में भी, ठीक है। अब इसमें कौन सा नियम लगेगा और इसका संधि विच्छेद करें तो कैसे होगा? तो साथियों कपीस का संधि विच्छेद होगा क पी प्लस ईस, ठीक है, कपि धन ईस हो जाएगा इसमें। ये आपको याद रख लेना है। यहाँ पर छोटा ई हो जाएगा बड़ा ई का और इधर बड़ा ई हो जाएगा, कपि प्लस ईस, कपि धन ईस बराबर, ये कौन सा नियम लग जाएगा? ई ई वाला नियम लग जाएगा साथियों, ठीक है। और दीर्घ संधि इसमें आपका राइट हो जाएगा, कपि प्लस ईस इसका संधि विच्छेद हो जाएगा। ये याद आपको साथ में कर लेना है, ठीक है। संधि के क्वेश्चन भी आते हैं। सदैव में प्रयुक्त संधि का नाम बताना है, सदैव में, तो सदैव में आपकी कौन सी संधि होगी? सदैव में आपकी हो जाएगी साथियों स्वर विसर्ग दीर्घ व्यंजन, तो इसमें आपकी हो जाएगी स्वर संधि, ठीक है। और स्वर संधि में कौन सी संधि हो जाएगी? सदैव में वृद्धि संधि हो जाएगी, ठीक है। स्वर संधि का भाग है वृद्धि संधि, वो इसमें प्रयुक्त हो जाएगी। अब सदैव की संधि विच्छेद करना है तो कैसे होगा? तो सदैव का संधि विच्छेद होगा साथियों सदा प्लस एव, क्या होगा? सदा धन एव, ठीक है, ये इसमें आपका राइट हो जाएगा। और संधि कौन सी हो जाएगी? स्वर संधि, और स्वर संधि में कौन सी संधि? वृद्धि संधि, ये आपको याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, सन्मति का सही संधि विच्छेद है। सन्मति का सही संधि विच्छेद है कौन सा होगा इसमें से?
इसमें आपका हो जाएगा साथियों सत प्लस मति, ठीक है, सन्मति का हो जाएगा सत धनमति। और इसमें अगर पूछे संधि कौन सी होगी तो व्यंजन संधि होगी साथियों। कौन सी संधि होगी? व्यंजन संधि होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा आपका, इत्यादि का सही संधि विच्छेद है। इत्यादि का सही संधि विच्छेद है, तो इत्यादि का सही संधि विच्छेद कौन सा है? तो आपका हो जाएगा इति प्लस आदि, इति धन आदि, ठीक है। इत्यादि का इति धन आदि हो जाएगा। और इसमें संधि पूछ ले जाए इत्यादि में कौन सी संधि है, तो आपको बता देना है यण संधि है साथियों। कौन सी संधि है? यण संधि है। ई प्लस ए समान ई साथ में ए समान शब्द आए तो इसमें कौन सी संधि होगी? यण संधि हो जाएगी साथियों, ठीक है। इत्यादि, इति धन आदि, ओके। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वृद्धि संधि का उदाहरण नहीं है? इनमें से ऐसा कौन सा शब्द है जो वृद्धि संधि का उदाहरण नहीं? ऐसे प्रश्न पटवार और reet के लिए इंपॉर्टेंट है। सारे प्रश्न आपके ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं, तो साथियों जुड़ जाइए। हर दिन शाम सात बजे Hindi का और आठ बजे मनोविज्ञान का टेस्ट देना है, ठीक है। और छः बजे राजस्थान जीके का, ठीक है। शाम को छः सात आठ बजे तीनों टाइम आपके क्लास यहाँ पर टेस्ट लगते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका कौन सा राइट हो जाएगा? चौदह नंबर में आपका हो जाएगा गुरुपदेश। ये क्या है? वृद्धि संधि का उदाहरण नहीं है साथियों, ठीक। तो कौन सी संधि का उदाहरण है गुरुपदेश? गुरुपदेश। तो आपका इसमें हो जाएगा साथियों गुरुपदेश दीर्घ संधि का उदाहरण है। किस संधि का उदाहरण है? दीर्घ संधि का है, वृद्धि संधि का नहीं है, दीर्घ संधि का है। और सदैव की बात करें तो सदैव का संधि विच्छेद करें तो कैसे होगा? सद, इसमें आपका हो जाएगा सदा प्लस एव। क्या हो जाएगा? सदा धन एव, ठीक है। अब हम बात करते हैं परमोदार्य। तो इसका संधि विच्छेद करें, ये वृद्धि संधि का ही उदाहरण है, तो परमोदार्य का संधि विच्छेद क्या होगा? तो आपका हो जाएगा परम प्लस औदार्य, ठीक है, परम धन औदार्य। और बात करें जलोद, जलोग का संधि विच्छेद करें तो कैसे होगा? जल प्लस ओग हो जाएगा साथियों। क्या हो जाएगा? जल धन ओग, ठीक है। इस प्रकार से आपको याद कर लेना है साथ साथ में सारे। अगला हो जाएगा निम्न में से दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा है? दीर्घ संधि युक्त पद इनमें से कौन सा है? तो आपका इसमें हो जाएगा दैत्याईर। ये क्या है? दीर्घ संधि का उदाहरण है साथियों, और ये बाकी तीनों दीर्घ संधि के उदाहरण नहीं है। तो दैत्याईर की बात करें तो इसका संधि विच्छेद कैसे करेंगे? तो इसका संधि विच्छेद होएगा साथियों दैत्या प्लस अरि हो जाएगा इसका संधि विच्छेद, ठीक है। और किस संधि का हो जाएगा? दीर्घ संधि का ये उदाहरण है।
ओके, अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा सोलह नंबर, इनमें से कौन स्वर संधि का उदाहरण है? कौन स्वर संधि का उदाहरण है साथियों? इनमें से कौन स्वर संधि का उदाहरण है? संयोग, पवन, नमस्कार, मनोहर। तो स्वर संधि का उदाहरण हो जाएगा इसमें आपका पवन हो जाएगा, ठीक है। और पवन का हम कौन सी संधि हो जाएगी? पवन स्वर संधि के अंदर आपकी अयादि संधि का उदाहरण है साथियों, स्वर संधि में अयादि संधि का ये उदाहरण है, ठीक है। अब इसका संधि विच्छेद करें तो आपका कैसे होगा? पो, ठीक है, पो धन क्या हो जाएगा? अन हो जाएगा, पो धन अन, ठीक है। इसका संधि विच्छेद अयादि संधि का उदाहरण है, स्वर संधि का अयादि संधि का उदाहरण है पो धन अन, ठीक है। अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, पवन का सही संधि विच्छेद है। तो पवन का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? पो धन अन हो जाएगा और अयादि संधि का ये उदाहरण है, आपको याद कर लेना है, ओके। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित शब्दों में से किसमें व्यंजन संधि है? इनमें से कौन से शब्द है जिसमें व्यंजन संधि है? तो आपका इसमें हो जाएगा सत्कार, इसमें क्या है? व्यंजन संधि है। और संधि विच्छेद करें तो सद प्लस कार, ठीक है, सद धन कार हो जाएगा साथियों इसमें, सद धन कार और सत्कार, कौन सी संधि? व्यंजन संधि, ठीक है। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन आपका उन्नीस नंबर, निम्नलिखित शब्दों में से किसमें विसर्ग संधि है? तो साथियों इसमें आप अतएव में विसर्ग संधि हो जाएगा, ठीक है, अत धन एव, ठीक है, और इन बाकी में विसर्ग संधि नहीं होगा। अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा ट्वेंटी नंबर, उत धन हार के योग से कौन सा शब्द बनेगा? उत धन हार के योग से कौन सा शब्द बनेगा? तो ट्वेंटी नंबर में आपका क्या हो जाएगा साथियों? उद्धार हो जाएगा, ठीक है, उत धन हार, ठीक है, उत धन हार से कौन सा शब्द बनेगा? उद्धार शब्द बनेगा। संधि की बात करें तो संधि कौन सी होगी साथियों इसमें? तो आपको याद कर लेना व्यंजन संधि होगी। कौन सी संधि होगी? व्यंजन संधि। तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और हर दिन आपको ये शाम सात बजे इसी चैनल पर इसी तरह टेस्ट मिलता रहेगा, तो जरूर ये टेस्ट देना है। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और धन्यवाद। जय हिंद। छः बजे राजस्थान जी के और आठ बजे मनोविज्ञान और सात बजे हिंदी, तीनों टेस्ट आपको देना है। reet patwari के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ओके।